So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, आपको सबको पता है कि हमारे ये सीरीज़ का पार्ट थ्री होने वाला है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा strongest price action level and trading. तो Strongest Price Action का नाम सुनते ही आपके दिमाग में बहुत कुछ आने लगता है कि प्राइस एक्शन की बात हो रही है, मतलब यहाँ पे कुछ लेवल की बात हो रही है, कुछ स्ट्रॉन्ग लेवल कुछ वीक लेवल की बात हो रही है। अब मैं बता देता हूँ कि जो स्टॉक मार्केट फॉरेक्स मार्केट होता है ना, उसमें अधूरा होता है प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन के बिना वो मार्केट कुछ होता नहीं है। बट बात जब Binary Trading की आती है तो हमको शॉर्ट टाइम पे शॉर्ट जगह पे ही लेवल देख के एनालाइज करना होता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट फॉरेक्स मार्केट एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें बड़े बड़े लॉन्ग पोजीशन रहते हैं, लॉन्ग मतलब ऊपर नीचे एकदम बॉटम और टॉप पे हमको लेवल्स लगा के ट्रेड करना होता है, क्योंकि वहाँ पे वो अलग तरीके का एनालाइज हो जाता है। बट Binary मार्केट में हमको एक मिनट पे देखना है, एनालाइज करना है, प्राइस एक्शन जो भी है हमारा एनालाइज करना है और ट्रेड करना है। बट यहाँ पर हमारा एक चैलेंज ये आ जाता है कि लेवल हम ऊपर ऊपर दूर दूर नहीं लगा सकते, क्योंकि वहाँ तक आने तक वेट करना पड़ेगा, कब आएगा और वहाँ पर विन करेगा या नहीं करेगा उसका भी कुछ गारंटी नहीं होती। बट Binary Trading में हमको एकदम पास पास में लेवल चाहिए, वो भी स्ट्रॉन्ग लेवल चाहिए। तो वही चीज़ मैं लेके आया हूँ कि स्ट्रॉन्ग प्राइस एक्शन लेवल कैसे देखेंगे और कैसे बनते हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट क्यों रहता है, किस वजह से रहता है, वो चीज़ मैं प्रैक्टिकल बताऊंगा। और साथ में आपको पता है कि मैं ट्रेडिंग करता हूँ और ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा, बिना ट्रेडिंग करके नहीं दिखाता कोई भी चीज़, जो बताता हूँ वही चीज़ मैं ट्रेडिंग करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। सबसे पहले मैं आपको थ्योरी मतलब यहाँ पर जो पीपीटी स्पेशल आप लोगों के लिए बनाया हूँ वो मैं बता देता हूँ, फिर हम लोग ट्रेडिंग करेंगे। इसको थोड़ा समझ लो क्योंकि छोटी चीज़ है, ज़्यादा बड़ी चीज़ है नहीं, ठीक है। अब देख लो यहाँ पर कोई भी एक रेड कैंडल बन जाती है, उसमें मैंने बताया था आपको कि उसमें एक एक्टिव और इनएक्टिव कैंडल होती है, ये आपको बहुत अच्छे से पता है। एक्टिव इनएक्टिव को देख के आपको एनालाइज कैसे करना है वो चीज़ मैंने बताया हूँ कि देखो इसमें दोनों पार्टी एक्टिव होती है और दोनों पार्टी इनएक्टिव भी होती है। अब देख लो रेड कैंडल में समझ लो एक्टिव कौन है, ये 305 मतलब रेड कैंडल एक्टिव है, 219 मतलब इनएक्टिव ग्रीन कैंडल है। सिंपल दिख रहा है, सबको पता चल जा रहा है। अब मैंने एक्टिव इनएक्टिव में बताया था कि जो एक्टिव रहेगा उस पर ट्रेड करो, जो इनएक्टिव रहेगा उस पर मत जाओ, ठीक है। अब यहाँ पर बात ऐसी है कि हम लोग लेवल की बात कर रहे हैं और जो लेवल लगते हैं वो हमारे स्ट्रॉन्ग प्राइस के हिसाब से ही लेवल लगते हैं। ये जो लेवल है ना ऐसे ही वैसे लेवल नहीं लग जाते, ये प्राइस को देख के कैलकुलेट होके ही लेवल लगते हैं, जितने भी लेवल लग जाते हैं। अब देखो जैसे ये कैंडल का 305 मतलब एक्टिव कौन था, रेड था, आपने देखे तब जाके पता चला कि यहाँ पे जो कैंडल है मतलब स्ट्रॉन्ग है। जब यहाँ पे लेवल लग जाएगा तो आपको ये मानना है कि लेवल भी एक स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि 305 यहाँ पे कैंडल एक्टिव है मतलब लेवल भी स्ट्रॉन्ग है। अब वैसे ये लेवल, ये कैंडल का लिए ये लेवल स्ट्रॉन्ग है, वैसे भी ये ग्रीन कैंडल में इसमें आपको अभी मतलब समझ लो आपको पता नहीं है इसमें एक्टिव और इनएक्टिव कौन है, बट आप जब आपके यहाँ पर लेवल लग जाएगा तो आप लोग ये समझ जाना कि यहाँ पर कैंडल मतलब ग्रीन कैंडल सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ग्रीन कैंडल का लेवल सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे इतने एरिया में इतने रेडियस में हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, मतलब ग्रीन कैंडल मतलब सपोर्ट होता है, रेड कैंडल यानी रेजिस्टेंस लेवल होता है। तो सिंपल सिंपल इसको हम लोग प्राइस एक्शन के हिसाब से देखेंगे, क्योंकि जो भी प्राइस आता है उसके हिसाब से एक्शन मिलता है यहाँ पर। अब देखो हम लोग यहाँ पर ट्रेड कैसे करेंगे वो मैं बता देता हूँ। अब सबको पता है कि जो भी हमारा स्ट्रॉन्ग लेवल होता है, अगर उसको सपोज एकदम ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कर लेता है तो उसके बाद में आप ट्रेड कौन सी करोगे, ये क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ। अगर सपोज ये दो लेवल है स्ट्रॉन्ग वाले, इसको अगर ब्रेकआउट कर लेता है ये ग्रीन कैंडल है, तो नेक्स्ट कैंडल के लिए ट्रेड कौन सी लोगे आप लोग? अब सिंपल ये जवाब यही रहेगा आपका कि रिवर्सल लेंगे। क्यों लेंगे रिवर्सल? हम तब लेते हैं क्योंकि स्ट्रॉन्ग लेवल को कभी भी कोई कैंडल ने ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कर लेता है तो समझ लेना ये जो ग्रीन कैंडल है ना, इसने पूरा अपना जो एनर्जी, जो भी ताकत इसने लगा दी है अभी इसको तोड़ने में, तोड़ दिया तो उसके बाद में वो एनर्जी अपनी लूज कर लेता है, पूरी पूरी उसकी ताकत खत्म हो जाती है। अब ताकत खत्म हो गई तो नेक्स्ट वो कैंडल के लिए आएगी ही नहीं, तो रिवर्सल के लिए दूसरी पार्टी आएंगे जो हमारी रेड कैंडल के रहेंगे। जैसे ही रेड कैंडल आ जाते हैं तो इसके ऊपर भी एक एग्जाम्पल के लिए एक लेवल है जो एक ऐसा लेवल रहेगा, ठीक है। सिंपल आपको पता नहीं कि कोई कैंडल से आ रहा है, बट पिछले वाले प्रीवियस कैंडल जो भी स्ट्रॉन्ग रहेगा उसके हिसाब से लेवल लग जाएगा। अब मैंने वहाँ पे कैंडल करके आपको दिखाया नहीं हूँ, बट समझ लो कि यहाँ पे एक लेवल है, तो ये लेवल के पास से रिजेक्शन ले रहा है, तो ये लेवल के पास से रिजेक्शन ले रहा है तो यहाँ पे कौन एक्टिव रहेगा है, ये लेवल के पास में एक्टिव रहता है कौन, हमारे बेरिश रहता है रेजिस्टेंस के पास में। अब रेजिस्टेंस से ही एकदम स्ट्रॉन्ग एकदम रिजेक्शन लेके आ रहा है तो नेक्स्ट कैंडल की ट्रेड कौन सी रहेगी, सेम एक्टिवेशन, मतलब कंटिन्यू की ट्रेड रहेगी यहाँ पे, क्योंकि एक्टिवेशन कौन है यहाँ पे, बेरिश एक्टिवेशन है यहाँ पर ये लेवल के पास में, और वहाँ से एक्टिव होते होते यहाँ पर आए और नेक्स्ट हमने कंटिन्यू कर लिया। अब ये कंटिन्यू कर लिया तो ये भी रेड कैंडल ने भी स्ट्रॉन्ग लेवल को ही एकदम ब्रेकआउट कर लिया। अब जैसे ही इसने तोड़ दिया पूरे लेवल को ही, स्ट्रॉन्ग लेवल को ही तोड़ दे रहा है ये कैंडल, तो समझ लेना ये स्ट्रॉन्ग कैंडल ही है, और स्ट्रॉन्ग कैंडल स्ट्रॉन्ग लेवल को भी तोड़ देता है तो आप लूज कर लेता है वो एनर्जी। अब एनर्जी लूज किया तो नेक्स्ट तो रेड आने वाली नहीं है, नेक्स्ट कौन सी आएगी, ग्रीन का आएगी। तो जैसे ही ग्रीन आई है तो ये समझ लेना ये जो लेवल है वहाँ पर ही वही पॉइंट के पास से रिजेक्शन ले रही, तो यहाँ पर समझो यहाँ पर कुछ गड़बड़ है लेवल के पास में। ये लेवल के पास में आप गड़बड़ी समझ जाओगे क्योंकि ये लेवल के पास में रिजेक्शन ले ही क्यों रहा है ये, क्योंकि आप देखोगे जब मार्केट के पास में कोई भी एक लेवल के पास में है ना, बार बार कोई भी कैंडल आता है बट उसको ब्रेकआउट नहीं कर पाता, उसको वहाँ से रिजेक्शन लेता है। अब रिजेक्शन लेने की यही वजह है कि यहाँ पर यहाँ पर कौन है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, मतलब यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं। सेलर जैसे बैठे हैं, सेलर आया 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 और यहाँ पर इसने क्लोज कर दिया, इतने सेलर यहाँ तक आए हैं। अब सेलर कुछ ना कुछ एक्टिव है, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत तो आएंगे ही, थोड़ा बहुत तो आए, आने के लिए आप लोग फिर रेड के लिए जा सकते हो। तो जैसे ही रेड आया तो यहाँ पर रेड बन गई, क्योंकि यहाँ पर एक्टिव यहाँ से चालू हो गए, नीचे नीचे प्रेशर लेके आया और हमने रेड के लिए ट्रेड कर लिया। अब यहाँ पर तो यहाँ से रिजेक्शन ले लेके आया, एग्जाम्पल अगर बीच में भी एक लेवल रहता और रहता ही है, ये लेवल यहाँ से भी है और यहाँ पर तीन लेवल भी, या तो दो लेवल बनाया मैंने या दिखाने के लिए, समझ लो यहाँ पे तीन लेवल भी रह सकते हैं। अब तीनों लेवल के पास में रिजेक्शन लेके आ रहा है और दोनों तीनों लेवल या दोनों लेवल को ये ब्रेकआउट ही नहीं कर पा रहा है, मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पे कुछ ना कुछ एनर्जी है जो इसको पास आउट नहीं होने दे रही है। यहाँ से सिर्फ मैंने उसको वापस भेज रही है अपने घर पे, ठीक है, वापस भेज दी इसने, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ एनर्जी है, तो यहाँ पर जैसे रिजेक्शन लेके लेके आता है तो वैसे आप लोग फिर रिजेक्शन के हिसाब से वो आप जहाँ से एनर्जी आ रही है, मतलब यहाँ से एनर्जी आई है, यहाँ से एकदम ताकत आ रहा है, सेलर एक्टिव कर रहा है, मतलब ताकत लगा रहा है, तो वही ताकत की तरफ आप ट्रेड करोगे। आप ऐसे नहीं जाओगे कि ग्रीन के लिए जा रहे हैं, फिर यहाँ पे पीपीआर हो जाएगा।
पेंडिंग पार्टी रिकवरी, तो वो एनालाइज अलग होता है और ये एनालाइज अलग होता है, ये लेवल के हिसाब से चल रहा है। अब यहाँ पर मैं बता रहा हूँ तो आपको दिमाग में थोड़ा है ना बहुत कंफ्यूजिंग आ रहा होगा, और जब मैं प्रैक्टिकल आपको ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो इतने बात आपको समझी, तो अभी हम लोग Live Trading जाएंगे और वहाँ पे मैं हर एक चीज़ प्रैक्टिकल एक एक ट्रेड लाइव ट्रेड करके दिखाऊंगा। सो गाइज मैं आ गया Quotex के लाइव टर्मिनेटर पे। एक साइड पे गोचार्ट चालू है और एक साइड पे हमारा Quotex ओपन है। अब देखो मैंने PART 1 PART 2 में सिंपल बताया था आपको कि एक्टिव इनएक्टिव को लेके आपको ट्रेड करना है। अब कैसे करना है वो मैंने PART 2 और PART 1 में ही एनालाइज करके ट्रेड करके दिखाया। बट ये हमारा सीरीज़ का PART 3 है जिसमें मैं गोचार्ट में ये बताऊंगा कि जो चार्ट टू है वो जो लेवल्स बनते हैं हमारे प्राइस एक्शन के हिसाब से उसको लेके एनालाइज करके ट्रेड कैसे करना है, वही चीज़ मैं डिटेल के साथ में और प्रैक्टिकल बताऊँगा आपको। तो सबसे पहले मैं चार्ट टू को ओपन कर लेता हूँ, चार्ट टू को। तो जैसे ही चार्ट टू को ओपन करोगे कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा और ये जो लेवल्स बनते हैं प्राइस एक्शन को हिसाब से ही लेवल्स बनते हैं। अभी मैं आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि जो लेवल्स बने हैं उसको एनालाइज करके ट्रेड कैसे करना है अच्छे तरीके से, वो चीज़ बताता हूँ। अब उसके पहले ये बता देता हूँ कि जो लेवल्स बनते हैं प्राइस एक्शन के हिसाब से बनते हैं वो कैसे पता चलेगा आपको, कि आपको मतलब कैसे पता चलेगा आपको कि ये सच में प्राइस एक्शन के हिसाब से ही बने हैं। जो हमारा प्राइस होता है वो हमारे चार्ट थ्री में पता चल जाता है। जो हमारा चार्ट होता है वो एकदम जो फॉरेक्स मार्केट का जो भी प्राइस चालू रहता है उसके हिसाब से बनता है। अब देखो ये जो चालू है यही कैंडल मैं दिखा देता हूँ, ये जो बेरिश का कैंडल बना है अभी आपके सामने ही मैंने बताया था, ये जो लेवल बना है ये प्राइस के हिसाब से स्ट्रॉन्ग लेवल बनता है because उसका फोर थ्री सेवन की फोर सेवन सेवन चालू है अभी। अब क्लियरली तो उतना विजिबल हो नहीं रहा है because बीच में कुछ यहाँ पर आ रहा है उसके हिसाब से दिख नहीं रहा है। अब फोर एट सेवन मान लो या फोर जो भी मान लो, बट यहाँ पे फोर का डिजिट आ गया है और ऊपर का बुलिश का थ्री का डिजिट आ गया। अब फोर का डिजिट सबसे ज़्यादा बड़ा है तो वहाँ पे एकदम लेवल बन गए। उसके हिसाब से ये प्राइस के हिसाब से जो भी स्ट्रॉन्ग होता है वो लेवल्स बन जाते हैं। इसलिए ये प्राइस एक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट काम में आते हैं because ये जितने भी लेवल होते हैं वो हमारे स्ट्रॉन्ग लेवल होते हैं। अब मैंने पीपीटी में आपको यही बताया था, जो भी स्ट्रॉन्ग लेवल को अगर मतलब एक कैंडल एक से ज़्यादा लेवल को अगर काट देता है, ब्रेकआउट कर लेता है, फिर रिवर्सल आता है। अब क्यों आता है वही चीज़ मैंने बताया था, क्योंकि जो भी ये स्ट्रॉन्ग लेवल स्ट्रॉन्ग नंबर के स्ट्रॉन्ग प्राइस जो बनते हैं अभी जो दिखाया मैंने, वो लेवल को अगर एक बार काट देता है कोई कैंडल तो वो वीक हो जाता है वो कैंडल, तो वो कैंडल नेक्स्ट टाइम पे कभी आ ही नहीं पाता है, इसलिए फिर रिवर्सल लेना ही पड़ता है आपको। अब देख लो एक ग्रीन कैंडल जो है ना हमारे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के लेवल को भी तोड़ रहा है और साथ में बेरिश के ही लेवल को भी तोड़ रहा है। अब साथ में क्या हो रहा है, तोड़ भी रहा है, साथ में रिजेक्शन भी ले रहा है। अब रिजेक्शन क्यों ले रहा है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग लेवल है, जितने भी है स्ट्रॉन्ग लेवल से ही रिजेक्ट होके आ रहे हो। सिंपल ये चीज़, या फिर इसने पूरा ब्रेकआउट कर लिया तो भी आप रिवर्सल के लिए ट्रेड कर सकते हो। अब देखो ये कैसा रिजेक्शन ले रहा है स्ट्रॉन्ग पॉइंट के पास से, स्ट्रॉन्ग लेवल के पास से रिजेक्शन ले रहा है, तो मैं ये ट्रेड ले लूँगा मार्जिनल सेफ्टी के साथ में। मार्जिनल यानी थोड़ा ऊपर जाने दूंगा या फिर मैं ट्रेड ले लूँगा। अब देखो स्ट्रॉन्ग मैं सबसे पहले एक ट्रेड प्लेस कर लेता हूँ।
ओके, तो मेरे पॉइंट पे ही ट्रेड प्लेस करने लगी है। अब लगाने का ट्रेड प्लेस करने की वजह यही है कि स्ट्रॉन्ग बुलिश लेवल और स्ट्रॉन्ग बेरिश लेवल को इसने पूरा ब्रेकआउट कर लिया, मतलब तोड़ दिया है, ठीक है, पूरा ब्रेकआउट कर लिया, इसलिए मैंने रिवर्सल के लिए ट्रेड किया हूँ, क्योंकि ये जो बुलिश कैंडल ने है, है इसने हिम्मत दिखाई इसको पूरा ब्रेक करने के, इसने अकेले नहीं हिम्मत दिखा दी और ये लॉस लूज हो गया, मतलब पूरी एनर्जी इसने बस ब्रेकआउट करने में लगा दी और वो यहाँ पे पूरा लूज हो गया यहाँ पे। तो जितने भी हमारे एनर्जी थी पूरी लूज हो गई है, तो नेक्स्ट एनर्जी हमारे बेरिश की रहेंगे, तो इसलिए बेरिश की रिवर्सल के लिए ट्रेड आई है, ठीक है। अब ये इसलिए यहाँ पर रिवर्सल के लिए लिया हूँ, बट यहाँ पर मैं दूसरा और मार्केट देख लेता हूँ जिसमें मैं और विन कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि हम लोग एनालाइज करेंगे। अभी तो जस्ट यहाँ पे शुरू किया है ट्रेडिंग करना, अभी तो और कुछ ट्रेड करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे हमारे यूरोएसडी लाइव मार्केट में हमारा एक ट्रेड विन हो गया है। तो जीबीपी यूरो जीबीपी में देख लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा फेवरेट मार्केट है जो मैंने दो सिलेक्ट करके रखा हूँ। ओके, यूरो जीबीपी में हम लोग ट्रेड करेंगे। अब देखो इसने कैसा, मैं यहाँ पर एक बुलिश की ट्रेड ले लेता हूँ, कर लेता हूँ ट्रेड प्लेस, क्योंकि मुझे लग रहा है ये मेरे मार्जिनल लगा नहीं, फिर भी मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया एकदम पॉइंट पे। और ये बुलिश और मेरे एंट्री पॉइंट के ऊपर में ही क्लोज करेगी, क्योंकि क्यों, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एकदम रिजेक्शन लेके आ रहा है ये कैंडल। देखो ये देखो इतना स्ट्रॉन्ग लेके आ रहा है कि इसने डोजी बना दिया पूरा। तो ये स्ट्रॉन्ग एकदम एनर्जी लेके आया है, जो एनर्जी लेके आया है नीचे के स्ट्रॉन्ग लेवल के पास से, तो ऑब्वियसली फिर नेक्स्ट वो कुछ ना कुछ रिएक्शन आएगा ही, उसका एक्शन मिलेगा ही, ठीक है। मेरा पॉइंट पे नहीं लगा, अगर यहाँ पे लगता तो और अच्छे से मतलब मज़ा आ जाता और, बट कोई नहीं, मैंने लगा इसलिए क्योंकि मैं यहाँ पे कॉन्फिडेंट था। कॉन्फिडेंट लेके ही ट्रेड करना होता है हमको, और अब हमने ये विन कर लिया। अब मैं और एक रिवर्सल के लिए ट्रेड प्लेस कर लेता हूँ, ठीक है। ओके, लग गए मेरे पॉइंट पे। तो रिवर्सल के लिए ट्रेड प्लेस इसलिए किया हूँ क्योंकि ये जो बुलिश कैंडल है, ये बुलिश कैंडल ने दो लेवल, जो बुलिश के दो लेवल होता है हमारे स्ट्रॉन्ग लेवल और साथ में एक रेड का bearish level, strong bearish level, ये तीनों लेवल को इसने ये बुलिश कैंडल ने ब्रेकआउट कर लिया। मतलब ये ब्रेकआउट कर दिया, एनर्जी दिखा दिया और एनर्जी लॉस कर लिया। जैसे एनर्जी पूरा लूज कर लिया वैसे ही हमारे दूसरे एनर्जी मतलब एक्टिव कौन है, हमारे बेरिश एक्टिव हो गए हैं यहाँ पे, इसलिए रिवर्सल के लिए आ गई है। तो ये हम लोग हंड्रेड परसेंट विन करेंगे। और वापस ही यूरो एस डी का मार्केट देख लेता हूँ, ठीक है। तो जो आपके फेवरेट मार्केट होते हैं वो आपको ही पता चलेगा कि आपके फेवरेट कौन से, जिसमें आपको ज़्यादा अच्छे से एनालाइज करना आता होगा, वही मार्केट को आप लोग चूज़ करो और उसके हिसाब से ट्रेड करो। अब यहाँ पर हम लोग यूरो जी पी में विन ही करेंगे हम लोग। इसके बाद में मैं यूरो एस डी में एक ट्रेड करके दिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। और हम लोगों ने ये हमारा यूरो जी बी पी में विन कर लिया। तो यूरो एस डी में वापस जाते हैं और यहाँ पर हम लोग देखते हैं, और यूरो एस डी में अच्छा परसेंट मिल रहा है तो यहाँ पर ट्रेड करना अच्छा लगता है मुझे, क्योंकि यूरो एस डी अच्छा चलता है मार्केट बाकी कंपैरिजन में। अब देखो ये बुलिश का जो कैंडल चल रही है, ये जो पूरा ब्रेकआउट कर रही है, और इसके बाद में मैं हंड्रेड परसेंट रिवर्सल लेने वाला हूँ, because ऊपर में भले ही यहाँ पे प्राइस लेवल नहीं बनाया, बट यहाँ पे रिजेक्शन लेके आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर लेवल बनेगा ही। यहाँ पर कैसा इस ये जो ग्रीन कैंडल है इस ये अभी रिजेक्शन भी ले रही है, साथ में इसने ब्रेकआउट भी कर रही है, बट रिजेक्शन ले रही है। अगर रिजेक्शन ले रही है स्ट्रॉन्ग लेवल की, यहाँ से देखो स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन लेके आ रहा है, ठीक है। तो अगर ये बुलिश के लेवल को अगर ये काट देती है, हाँ ओके, तो ये ब्रेकआउट कर रही है, तो मैं एक रिवर्सल के लिए नेक्स्ट ट्रेड ले लूँगा।
ठीक है, अगर यहाँ पर नहीं ब्रेकआउट करती है तो फिर मुझे वेट करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट मैं वही एनर्जी के साथ में जाऊँगा, ठीक है, रिवर्सल वही कंटिन्यूशन के साथ में जाऊँगा। यहाँ पर मैं रिवर्सल लेने वाला था, अगर इसने ये भी कैंडल को ब्रेकआउट कर लेता तो ठीक है, ये स्ट्रॉन्ग लेवल को भी ब्रेकआउट कर लेता हूँ, बट यहाँ से रिजेक्शन लिया रिजेक्शन लिया और क्योंकि स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन ऊपर के लेवल के पास से आया है सबसे पहले, पहली बात यहाँ से एकदम एनर्जी लेके आया है ये लेवल के पास से, ये लेवल के पास से एनर्जी लेके आया तो मैं समझ गया कि ये स्ट्रॉन्ग लेवल एनर्जी है, इसलिए मैंने वही कंटिन्यूशन के लिए ट्रेड किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो उसके हिसाब से ये बन रहे ऊपर नीचे ऊपर नीचे जा रहा है, बट एंट्री पॉइंट के नीचे में ही क्लोज करेगा, इतना मुझे पता है, ठीक है। थोड़ा वीक शेडो बना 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 रहा है ये, अगर नीचे में भी लेवल है या आपसे रिजेक्शन ले भी रहा है ये थोड़ा, बट मुझे इस पर कॉन्फिडेंट इसकी वजह से आया है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग लेवल के पास पास से ये रिजेक्शन ले रहा है, ठीक है। तो ये लेवल को आप लोग ये मत समझो कि ये जो गो चार्ट है आपको इंडिकेटर इंडिकेट कर रहा है ये लो ग्रीन लो रेड लो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये सिंपल है, हमारा प्राइस एक्शन के हिसाब से कैलकुलेट होकर लेवल्स बन गए हैं और आपको सिर्फ लेवल दिखाएंगे, बाकी काम आपको करना है, ये कुछ करके नहीं देगा। अब देखो यहाँ पर मैं ट्रेड कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एनालाइज कर रहा हूँ, ठीक है। और ये हमारा डोजी बन गया और यहाँ पर हमने प्रॉफिट बना लिया है। दूसरा यूरो जीबीपी और एक देख लेता हूँ, कहीं मिल जाए अच्छा लेवल और ट्रेड मिल जाए तो अच्छा लगेगा। अब देखो ये बेरिश जो रेड कैंडल बन रही है, ठीक है, रेड कैंडल अभी तक इसने क्या किया है, इस ये लेवल के पास से ये जो ये लेवल जो दिख रहा है ना ये ऊपर का, ये लेवल के पास से ये ग्रीन कैंडल ने रिजेक्शन नहीं लिया है, गैप दिया है बस, ठीक है। और ये जो कैंडल है ये पीपीआर फॉलो कर रहा है, पेंडिंग पार्टी रिकवरी फॉलो कर रहा है और साथ में रिजेक्शन भी ले रहा है ये बुलिश लेवल के स्ट्रॉन्ग लेवल से और रेजिस्टेंस मतलब रेड कैंडल के स्ट्रॉन्ग लेवल से ये रिजेक्शन भी ले रहा है साथ में, ठीक है। बट रिजेक्शन ले रहा है तो मैं एक बुलिश की यहाँ पर एक रिस्क ले सकता हूँ कि यहाँ पर नेक्स्ट बुलिश आ सकता है, ओके। तो मैं एक बुलिश के लिए जाता हूँ क्योंकि एनर्जी बुलिश के पास से ही आ रही है, मतलब नीचे से आ रही है, ठीक है। तो ओके मैं एक ओके सो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लेने की वजह यही एक और यहाँ पर कैसा है ये स्ट्रॉन्ग लेवल रेजिस्टेंस और साथ में सपोर्ट भी दोनों मिक्सचर बन के यहाँ पर एक एनर्जी दिखा दिया है जिसने बुलिश को बूस्ट किया है और इसलिए मैंने नेक्स्ट बुलिश की ट्रेड किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग कि विन करते लॉस करते, बट मुझे पता है कि यहाँ पर मैं विन ही करूँगा because यहाँ पर कॉन्फिडेंट मैं इसकी वजह से था क्योंकि ये लेवल के पास से एकदम बूस्ट मिला है, ठीक है। तो अगर ये नहीं मतलब लॉस होता है तो कोई बात नहीं है, हमारा ये पीपीआर फॉलो हो जाएगा यहाँ पर, मतलब पेंडिंग पार्टी रिकवरी हो जाएंगी, ठीक है। जैसे ही पेंडिंग पार्टी रिकवरी हो जाती है उसके बाद में मैं एक रिवर्सल ले सकता हूँ because मुझे ऐसा लग रहा है अगर ये रेट बनेगा तो डायरेक्ट ये पूरे लेवल को तोड़ देगा और पूरे लेवल को तोड़ देगा तो अच्छी बात है, उसके बाद में मैं नेक्स्ट रिवर्स के लिए ट्रेड ले सकता हूँ, ठीक है। बट मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर मैं विन करूँगा, प्रॉफिट बनाऊँगा, ठीक है। सो इसको प्रॉफिट बनाने देते उसके बाद में मैं और एक चीज़ बताऊँगा आपको कि क्या क्या ध्यान रखना है और कैसे कैसे क्या मार्केट में देखना है और क्या नहीं देखना है। तो इसको मैं पहले प्रॉफिट बनने देता हूँ, ठीक है। अभी कुछ सेकंड बाकी है तो हम लोग यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट विन कर लिया है, three two one okay boost. तो यहाँ पर हमने ये भी प्रॉफिट बना लिया। तो दोनों मार्केट में मैंने शिफ्ट करके आपको ट्रेड करके दिखाया, ठीक है। अब देखो बात ऐसी है कि ये मार्केट आपको थोड़ा जिगजैग टाइप का चाहिए, थोड़ा वॉलेटिलिटी मार्केट का चाहिए। वॉलेटिलिटी बहुत अच्छी बात है, लोग वॉलेटिलिटी नाम से डरते हैं, बट मैं नहीं चाहता कि आप लोग डरो क्योंकि जो Skytex Trading के पास से सीख रहा है वो वॉलेटिलिटी मार्केट उनका फेवरेट ही है, ठीक है। और सबसे फेवरेट मेरा वही मार्केट है फ्लक्चुएशन का।
ठीक है। तो एकदम ट्रेंड वाले मार्केट में अगर देखोगे ट्रेंड में कौन सा चार्ट थ्री काम में आता है और जो हमारे लेवल प्राइस एक्शन होता है वो लेवल हमारे बड़े बड़े बूस्ट प्राइस के हिसाब से बनते हैं, तो ऑब्वियसली वहाँ पे थोड़ा फ्लक्चुएशन, वॉलेटिलिटी और फास्ट कैंडल मूवमेंट रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो मैं रात के अभी एट पी एम हो गए यहाँ पे टोटल, एकदम सेवन पी एम को मैंने स्टार्ट किया था यहाँ पे लगभग। तो ये टाइमिंग है नाइट के, अगर इससे ज़्यादा आप दस बजे, ग्यारह बजे या एट थर्टी, एट फोर्टी जितना भी है, जो भी टाइम है, नाइन, नाइन पी एम को, नाइन थर्टी पी एम को जितना लेट करोगे उतना अच्छा रहता है, क्योंकि यहाँ पे न्यूज़ इम्पैक्ट नहीं होते, इसलिए मैं भी बोलता हूँ और ये सबसे अच्छा काम करता है यहाँ पर, और इंस्ट्रक्शन में भी यही दिया गया है, ठीक है। तो गोचार्ट को और quotex को देख के आपको एनालाइज करके आपको ट्रेड करना है, ठीक है। तो बाकी चीज़ मैं आपको बताते रहूँगा और नेक्स्ट जो वीडियो रहेंगी वो मतलब आप समझ लो ये, ये जितने स्टेप्स मैं बता रहा हूँ ये क्लियर स्टेप्स है। ये स्टेप्स क्लियर होने के बाद में ही आपको धीरे धीरे ओटीसी की तरफ लेके जाऊंगा मैं, उसकी टेंशन बिल्कुल मत लो, because आपको लाइफ में पैसे कमाना है और ओटीसी पे थोड़ा रिस्की होता है और इसलिए मैं ओटीसी का सबसे पहले मैं उस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। लाइव मार्केट कैसा है, बहुत ईजी है और अच्छा मार्केट चलता है फॉरेक्स मार्केट, ठीक है। और गोचार्ट का लॉगिन और साइन अप का आपको पता ही है कि जो भी वेबसाइट पे आप लोग डायरेक्ट सर्च कर सकते हो गोचार्ट डॉट इन, तो वहाँ पे जाके आप लोग रजिस्टर करना है, जो भी साइन अप करना, प्रीमियम चार्ट को ओपन कर लेना है, अनेबल कर लेना है। जैसे प्रीमियम चार्ट अनेबल करोगे तो आपको चार्ट मिलेगा यहाँ पे और चार्ट टू को आप अनेबल कर सकते हो। साथ में आप चार्ट थ्री को भी लेके आप लोग ट्रेड कर सकते हो, कोई बात नहीं, वो तो अच्छी बात हो जाती है जिसमें आप चार्ट थ्री को भी लेके आप लोग एनालाइज करके आप लोग ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। सो इसके हिसाब से आपको अच्छे से ट्रेड करना है और थोड़ी चीज़ें आपको देखनी है और ज़्यादा पैनिक होकर ट्रेड नहीं लेना है, धीरे धीरे मनी मैनेजमेंट फॉलो करना है और पैसा बनाना है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।